जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं इस बार वैशाख पूर्णिमा पर दो शुभ योग बन रहे हैं। इन शुभ योगों में विशेष उपाय करने से जीवन में विशेष सफलता प्राप्त होती है। तो आज आपको हम बताएंगे वैशाख पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त, इसका महत्व और पूजा विधि। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो हमारे हिंदू धर्म में पूर्णिमा का बहुत ही अधिक महत्व होता है। इस पावन दिन पर भगवान विष्णु और चंद्रमा की विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार वैशाख मास की पूर्णिमा तिथि पर ही भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था। इसी दिन को Buddha Purnima के नाम से भी जाना जाता है। भगवान बुद्ध को विष्णु भगवान का नवा अवतार माना जाता है। तो इस साल दिनांक 26 मई 2021 को वैशाख पूर्णिमा का पावन पर्व रहेगा। तो साल का पहला चंद्र ग्रहण भी इसी दिन से लगने जा रहा है। यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। यह संपूर्ण भारत में दिखाई नहीं देगा। तो आइए अब हम जानते हैं वैशाख पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त। तो पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी दिनांक 25 मई 2021 की रात्रि आठ बज के तीस मिनट से आरंभ होगी। पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी दिनांक 26 मई 2021 को शाम के चार बज के तिरयालीस मिनट पर समाप्त होगी। उदया तिथि होने के कारण वैशाख पूर्णिमा का पर्व दिनांक 26 मई को ही रहेगा। तो इस पूर्णिमा पर दो शुभ योग बन रहे हैं। शिव योग 25 मई को रात्रि दस बज के बावन मिनट तक शिव योग रहेगा। इसके बाद सर्वार्थ सिद्धि योग आरंभ हो जाएगा। इस योग को बेहद ही शुभ मंगलकारी माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इन दोनों योगों में किसी भी तरह के शुभ कार्य संपन्न किए जा सकते हैं। इस पावन दिन पर चंद्रमा और सूर्य दोनों ही वृषभ राशि में विराजित होंगे। तो इस दिन का खास महत्व इस प्रकार से है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन का बहुत ही अधिक महत्व बताया है। इस पावन दिन पर भगवान विष्णु जी की पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है, सभी पापों का नाश हो जाता है। इस दिन पर चंद्रमा की पूजा करने से चंद्रमा से जनित दोषों से मुक्ति मिल जाती है। तो पूर्णिमा के पावन दिन पर ब्रह्म मुहूर्त में उठकर के स्नान करना चाहिए। इस पावन दिन पर पवित्र नदियों में स्नान का बहुत ही अधिक महत्व होता है। लेकिन इस बार यदि आप तीर्थ स्थल पर स्नान करना नहीं चाहते हैं या जा नहीं सकते हैं तो अपने ही घर में रह करके अपने नहाने के जल में गंगा जल डाल करके उससे स्नान करना चाहिए। घर के मंदिर में साफ सफाई करने के बाद शुद्ध घी का दीपक आपको जलाना चाहिए। सभी देवी देवताओं का अभिषेक आपको करना चाहिए। इस पावन दिन पर भगवान विष्णु जी को धूप, दीप, नैवेद्य और तुलसी पत्र अर्पित करना चाहिए। भगवान विष्णु जी का अधिक से अधिक नाम जाप करना चाहिए अथवा विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आपको पढ़ना चाहिए अथवा सुनना चाहिए। भगवान विष्णु जी के साथ ही माता लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना भी आप करें। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कर्पूर से आरती उतारें। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को भोग अर्पित करें। इस बात का विशेष ध्यान रखें। भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का ही भोग अर्पित करें। पूर्णिमा की रात्रि में चंद्रमा की पूजा करें। चंद्र ग्रह को अर्घ्य देने से शुभ फलों की प्राप्ति होगी, मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। और पूर्णिमा का दिन चंद्रमा को सबसे अधिक प्रिय होता है, क्योंकि पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपने पूर्ण आकार में होता है। पूर्णिमा के दिन पूजा पाठ करना, दान पुण्य करना, दान पुण्य कर्म करना बहुत ही शुभ फलदायी होता है। वैशाख, कार्तिक और माघ मास की पूर्णिमा को तीर्थ स्नान, दान पुण्य कर्म दोनों के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। साथ ही इस दिन पितरों का तर्पण करना बहुत ही शुभ मंगलकारी होता है। इससे पितृ देवताओं का विशेष आशीर्वाद होता है। उनका आशीर्वाद मिलने से हमारे घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। तो आइए अब हम जानते हैं वैशाख मास पूर्णिमा की व्रत कथा किस प्रकार से है। तो द्वापर युग में एक समय की बात है कि माता यशोदा ने भगवान श्री कृष्ण जी से कहा कि हे कृष्ण, तुम सारे संसार के उत्पन्न कर्ता पोषक हो। आज तुम मुझे ऐस, मुझे ऐसा व्रत बताओ जिससे स्त्रियों को मृत्यु लोक में विधवा होने का भय नहीं रहे। पूर्णिमा का दिन चंद्रमा को सबसे प्रिय होता है, क्योंकि पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपने पूर्ण आकार में होता है। पूर्णिमा के दिन पूजा पाठ करना और दान देना बहुत ही शुभ मंगलकारी होता है। वैशाख, कार्तिक मास और माघ मास की पूर्णिमा को तीर्थ स्नान और दान पुण्य दोनों ही कर्मों के लिए बहुत ही शुभ मंगलदायी माना गया है। साथ ही इस दिन पितरों का तर्पण करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे पितृ देवताओं का विशेष आशीर्वाद मिलता है। उनके आशीर्वाद से घर में सुख समृद्धि आती है। तो आइए अब हम जानते हैं वैशाख पूर्णिमा की पुण्यदायिनी व्रत कथा किस प्रकार से है। तो द्वापर युग में एक समय की बात है कि माता यशोदा जी ने भगवान श्री कृष्ण जी से कहा कि हे कृष्ण, तुम सारे संसार के उत्पन्न करता हो, पोषक हो। आज तुम मुझे ऐसे व्रत को बताओ जिससे स्त्रियों को मृत्यु लोक में विधवा होने का भय नहीं रहे तथा यह व्रत सभी मनुष्यों की मनोकामनाएं पूर्ण करने वाला बन जाए। यह सुनकर के श्री कृष्ण भगवान ने कहा कि माँ, आपने मुझसे बहुत ही सुंदर प्रश्न पूछा है, मैं आपको विस्तार पूर्वक बतलाता हूँ। सौभाग्य की प्राप्ति के लिए स्त्रियों को बत्तीस पूर्णमासियों का व्रत श्रद्धा पूर्वक करना चाहिए। इस व्रत को करने से स्त्रियों को सौभाग्य, संपत्ति आदि की प्राप्ति होती है, संतान की रक्षा होती है। यह व्रत अचल सौभाग्य को देने वाला एवं भगवान शिव के प्रति मनुष्य मात्र की भक्ति को बढ़ाने वाला व्रत है। तब यशोदा जी आगे कहती है कि हे कृष्ण, सर्वप्रथम इस व्रत को मृत्यु लोक में किसने किया था, इसके विषय में विस्तार पूर्वक बताएं।
तब श्री कृष्ण भगवान कहते हैं कि इस भूमंडल पर एक अत्यंत प्रसिद्ध राजा चंद्रहास्य से पालित अनेक प्रकार के रत्नों से परिपूर्ण कार्तिका नाम की एक सुंदर नगरी थी। वहां पर धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण निवास करता था। उसकी स्त्री अति सुशीला रूपवती स्त्री थी। दोनों ही उस नगरी में बड़े ही प्रेम से निवास करते थे। घर में धन धान्य आदि की कोई कमी नहीं थी। उनको एक बड़ा ही दुख था। उनके यहाँ कोई संतान नहीं थी। इस दुख से वे अत्यंत दुखी रहा करते थे। एक समय एक योगी नगरी में आया। वह योगी उस ब्राह्मण के घर को छोड़ करके सभी के घर से भिक्षा मांग करके भोजन किया करता था। रूपवती से वह भिक्षा नहीं लेता था। उस योग ने उस योगी ने रूपवती से भिक्षा न लेकर के अन्य दूसरे घर से भिक्षा लेकर के भिक्षा के अन्न को गंगा के किनारे जाकर के बड़े ही प्रेम से खा रहा था। तभी धनेश्वर ने उस योगी को ऐसा करते हुए देख लिया। अपनी भिक्षा के अनादर से दुखी होकर के धनेश्वर योगी से कहता है कि हे महात्मन, आप सभी घरों से भिक्षा लेते हैं, लेकिन मेरे घर की भिक्षा कभी नहीं लेते हैं, इसका कारण क्या है? तब योगी ने कहा कि निःसंतान के घर की भीख पतितों के अन्नों के समान होती है और जो पतितों का अन्न खाता है वह भी पतित यानी पापी हो जाता है। क्योंकि तुम निःसंतान हो, तुम्हारे यहाँ कोई संतान भी नहीं है, अतः पतित हो जाने के भय से तुम्हारे घर की भिक्षा नहीं लेता हूँ। धनेश्वर यह बात सुन करके अपने मन में बड़ा ही दुखी हुआ, हाथ जोड़ करके योगी के पैरों पर गिर पड़ा तथा आतुर भाव से कहने लगा कि हे महाराज, ऐसा है तो आप मुझे कोई पुत्र प्राप्ति का उपाय बताइए। आप सब कुछ जानने वाले हैं, आप मुझ पर अवश्य कृपा करें। धन की मेरे यहाँ कोई कमी नहीं है, लेकिन पुत्र यानी संतान न होने के कारण मैं बड़ा ही दुखी हूँ। मेरे इस दुख का हरण कर लीजिए, आप सामर्थ्यवान हैं। तब योगी जी यह सुनकर के कहते हैं कि हे ब्राह्मण, तुम चंडी देवी की आराधना करो। तब ब्राह्मण घर आकर के अपनी पत्नी को पूरी पूरा वृत्तांत कह करके स्वयं वन में चला गया। वहां पर उसने चंडी की उपासना की और उपासना उपास उपवास भी किया। चंडी ने सोलहवें दिन उसको स्वप्न में दर्शन दिया कि हे धनेश्वर, जा तेरे यहाँ पुत्र होगा, लेकिन सोलह वर्ष की आयु में उसकी मृत्यु होगी। यदि तुम दोनों ही स्त्री पुरुष बत्तीस पूर्णमासियों का व्रत श्रद्धापूर्वक विधि पूर्वक करोगे तो वह दीर्घ आयु हो जाएगा। जितनी तुम्हारी सामर्थ्य सामर्थ्य हो उतने आटे के दीप बना करके शिव जी का पूजन करना, लेकिन पूर्णमासी को बत्तीस हो जाना चाहिए। और प्रातःकाल इस स्थान पर एक आम का वृक्ष दिखाई देगा, उस पर तुम चढ़ करके फल तोड़ करके शीघ्र ही अपने घर चले जाना और अपनी स्त्री को सारा वृत्तांत बताना। ऋतु स्नान के बाद वह स्वच्छ होकर के और शंकर जी का ध्यान करके इस फल को खा लेगी। तब भगवान शंकर की कृपा से गर्भ ठहरेगा।
जब ब्राह्मण प्रातःकाल उठा तो उसने उस स्थान पर एक आम का वृक्ष देखा, जिस पर बहुत सुंदर आम का फल लगा हुआ था। उस ब्राह्मण ने आम के पेड़ पर चढ़ करके फल को तोड़ने का प्रयत्न किया और असफल रहा। तब उसने भगवान गणेश जी की वंदना की। इस प्रकार से भगवान गणेश जी की प्रार्थना करने पर उसकी कृपा से धनेश्वर ने आम का फल तोड़ा और अपनी स्त्री को ला करके दिया। धनेश्वर की स्त्री के कहे अनुसार फल को खा लिया, वह गर्भवती हो गई। देवी जी की असीम कृपा से एक पुत्र की प्राप्ति हुई। उन्होंने उसका नाम देवीदास रखा। बालक अपने बालक अपने पति के घर में बढ़ने लगा, अपने पिता के घर में बढ़ने लगा। भवानी की कृपा से वह बालक पढ़ने में बहुत ही होशियार था। दुर्गा जी की आज्ञा के अनुसार उसकी माता ने बत्तीस पूर्णिमासी का व्रत आरंभ कर दिया था, जिससे बालक दीर्घ आयु वाला हो जाए। सोलवा साल लगते ही देवीदास के पिता को बहुत ही चिंता हो गई थी, कहीं उसके पुत्र की मृत्यु इस साल नहीं हो जाए। इसलिए उन्होंने अपने मन में विचार किया, यह दुर्घटना उनके सामने हो गई तो कैसे सहन कर पाएंगे। तो उन्होंने देवीदास के मामा को बुलवाया। उन्होंने कहा कि देवीदास एक वर्ष के लिए काशी में जाकर के विद्या का अध्ययन करें, उसको अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, इसीलिए तुम उसके साथ चले जाओ। एक वर्ष के बाद उसको वापस लौटा के ले आना। तब सारा प्रबंध करके उसके मामा पिता के साथ देवीदास को एक घोड़े पर बैठा करके मामा को उसके साथ भेज दिया, किंतु ये बात उसके मामा या अन्य किसी को पता नहीं थी। धनेश्वर ने अपनी पत्नी के साथ माता भगवती के सामने मंगल कामना एवं दीर्घ आयु के लिए भगवती की आराधना पूर्णमासियों का व्रत करना आरंभ कर दिया। इस प्रकार उन्होंने बत्तीस पूर्णमासियों का व्रत पूरा किया। एक दिन मामा भानेज रात्रि बिताने के लिए एक गांव में ठहरे थे। वहां पर एक ब्राह्मण की सुंदर लड़की का विवाह होने वाला था। जहां बाहर बारात रुकी थी वहां पर देवीदास और उसके मामा ठहरे हुए थे। इसके बाद लड़की ने देवीदास से विवाह को अपना पति मान लेती है। इसके बाद ही विवाह करने के लिए कहती है, लेकिन देवीदास ने आयु के बारे में बताया है। लेकिन इस लड़की ने कहा कि जो गति आपकी होगी मेरी गति वही होगी, स्वामी आप उठिए और भोजन करिए। इसके बाद देवीदास और उसकी पत्नी दोनों ने भोजन किया। सुबह देवीदास ने अपनी पत्नी को तीन नगों से जड़ी एक अंगूठी रुमाल में दी। मेरा मरण और जीवन देखने के लिए एक पुष्प वाटिका बना लेना। जब मेरा प्राण अंत होगा तो यह फल सूख जाएंगे, यह फिर से हरे भरे हो जाएंगे। जान लेना कि मैं जीवित हो गया हूँ। भगवान आगे कहते हैं, कृष्ण भगवान की माता देवीदास विद्या अध्ययन करने के लिए काशी गया। कुछ समय बीत जाने के बाद सर्प देवीदास के पास आता है और देवीदास को डसने का प्रयत्न करता है, लेकिन व्रतराज के प्रभाव से देवीदास को काट नहीं पाया, क्योंकि उसकी माता ने बत्तीस पूर्णमासी के व्रत पूर्ण कर लिए थे। इसके बाद काल स्वयं वहां आया, उसके शरीर से उसके प्राण को निकालने का प्रयत्न करने लगा, जिससे वह मूर्छित होकर के पृथ्वी पर गिर पड़ा।
भगवान की कृपा से माता पार्वती जी के साथ शंकर जी वहां आए। माता पार्वती जी ने शंकर जी से कहा, इसकी माता ने पहली बत्तीस पूर्णमासी का व्रत पूर्ण किया है, आप उसके प्राणदान दें। इस प्रकार शिव जी उसको प्राणदान देते हैं और काल को पीछे हटना पड़ा। देवीदास स्वस्थ होकर के पुनः बैठ गया। उधर उसकी स्त्री उसके काल की प्रतीक्षा किया करती थी। जब उसने देखा कि पुष्प वाटिका में पुष्प और पत्ते नहीं रहे, उसको अत्यंत आश्चर्य हुआ। लेकिन जब वाटिका हरी भरी हो गई तो वह जान गई कि उसके पति को कुछ नहीं हुआ है। यह देख करके वह बहुत प्रसन्न मन से अपने पिता से कहने लगी, पिताजी, मेरे पति जीवित हैं, आप उनको खोजो। सोलवा साल बीत जाने पर देवीदास अपने मामा के साथ काशी से वापस चल दिया। उधर उसके ससुर घर से उसको खोजने के लिए जाने ही वाले थे, लेकिन वे मामा भान भानेज वहां पहुंच गए। ससुर उनको अपने घर ले गया। नगर निवासी वहां पर एकत्रित हो गए और उन्होंने निश्चय किया कि इस कन्या का विवाह इस बालक के साथ हुआ था। कन्या ने भी अपने पति को पहचान लिया। कुछ दिनों बाद देवीदास अपनी पत्नी और मामा के साथ बहुत सा उपहार लेकर के नगर की ओर चल दिया। जब वह गांव के निकट गया तो वहां के लोगों ने उसे देख करके उसके माता पिता को पहले ही खबर दे दी कि तुम्हारा पुत्र देवीदास पत्नी और मामा के साथ आ गए हैं। ऐसा सुनकर के उनके माता पिता बहुत ही प्रसन्न हुए। पुत्र और पुत्र वधू की आने की खुशी में धनेश्वर ने बहुत बड़ा उत्सव मनाया। तब भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि धनेश्वर बत्तीस पूर्णमासी के प्रभाव से पुत्रवान हुआ। तो जो व्यक्ति स्त्री इस व्रत को श्रद्धा के साथ करते हैं, जन्म जन्मांतर के पापों से उनको छुटकारा मिल जाता है, उनकी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।